नमस्कार दोस्तों मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल जर्नी ओफ एम में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे, सुरक्षित होंगे दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पर निबंध लेकर आई हूँ यह निबंध आपके परियावरण दिवस 5 जून 2021 के लिए इंपोर्टेंट है क्योंकि जो इस बार परियावरण दिवस की थीम रखी गई है जो टेग लाइन रखी गई है यह ऐसे उसको पूरी तरह से अपने अंदर समा लेता है मतलब उस थीम को पूरी तरह कर तरीके से आपके सामने प्रस्तुत करता है दोस्तो अगर आपको ऐसे पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जाज ज़्याद अपने दोस्तों को शेयर करें मैं आपको ऐसे ही इंपोर्टेंट टोपिक पर ऐसे प्रोवाइड कराती रहते हूं तो आपका कोई भी ऐसे मिस नहीं होना चाहिए दोस्तों दूसरी बात कि अगर आपको किसी भी टोपिक की पीडियाफ चाहिए या ऐसे चाहिए तो आप मुझे मेरे वेट्सप नमबर 9760131277 पर मैसेज कर सकते हैं इस नमबर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी तो आप वेट्सप पर मुझे मैसेज कर सकते हैं जिस भी टोपिक की आपको पीडियाफ चाहिए होगी जो पीडियाफ के प्राइज रखे गए हैं वो ओनली 15 रूपीज रखे गए हैं तो 15 रूपे इसके जो प्राइज रखे गए हैं कोई बड़ा अमाउंट नहीं है हर एक बंदा आसानी से इसको ले सकता है तो आपको इसकी पीडियाफ भी प्रोवाइड हो जाएगी तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं आज ये ऐसे पारिस्थित की तंत्र की बहाली और प्रकरती के साथ हमारे संबंद को पुन्हे इस्तापित करना सबसे पहले कोई भी ऐसे लिखने से पहले जरूरी होता है कि आप उसकी लाइन को समझे उसके शब्दों को समझे तो जो हमारा पारिस्थित की तंत्र है उसकी बहाली करना मतलब उसे पुन्हे अरजित करना जो हमने खो दिया है उसे फिर से पाना और प्रकर्ति के साथ हमारे संबंद को पुन्हे स्थापित करना जैसे कि हम देख रहे हैं कि प्रकर्ति का हमने इस तरीके से हनन किया है कि हमारा जो उससे संबंद है बिल्कुल तूठता जा रहा है तो उस संबंद को फिर से स्थापित करना फिर से पृत्वी की और प्रकर्टी की और अपना हाथ बढ़ाना तो दोस्तों ये ऐसे की एक आपको समझाने की एक प्रकरिया थी तो चलिए देखते हैं जो भी आप ऐसे शुरू करते हैं वो एक कोटेशन से करेंगे तो आपका ऐसे बहुत एक्ट्रेक्टिव लगता है तो जरूरी है कि आप ऐसे को किस तरीके से एक्ट्रेक्टिव बनाए तो चलिए देखते हैं उद्योगो की होड दगर को छोड शुभम को लील रही कहां हुई कुछ भूल कहां हुई कुछ ढिल रही अब देखिए यह आपका इंट्रोडेक्शन पार्ट है जिसे आप प्रस्तावना कहते हैं पारिस्तित की तंत एक प्रकरतिक इकाई है जिसमें एक छेत्र विशेश के साथ सभी जीवधारी अर्ठात पोधे जानवर और अनुजीर सामिल हैं जो की अपने अजैव प्रियावरन के साथ अंतहक्रिया करके एक संपोन जैविक इकाई बनाते हैं दूशे शब्दों में कहूं तो घने जंगल से लेकर एक छोटे तालाब तक एक परिस्तिकी तंत एक दूसरे से जुड़कर अपना महत्व प्रस्तुत करते हैं इश्वल ने मनुष्य को बुद्धी का अनुपम वरदान दिया है मनुष्य ने उसे बुद्धी का प्रियोग से अनेक अनेक चमतकार कर दिखाए उचे उचे पडवतों को काट कर दुरगम रास्तों का गमन योग्या बना दिया गमन योग्या का मतलब होता है आवाजाही करने है तू मतलब आने जाने योग्या बना दिया देखिया आप words अच्छे यूज कीजेगा तो ऐसे आपका बहुत अच्छा होता है आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको आगे आप जो आने वाली वीडियोस देखेंगे तो उससे आपका जो शैली है वो भी निखा राती है अब जैसे आपको नया वर्ड मिल गया गमन योग्य विशाल शागरों को पार करने के लिए साधन चुटा लिए आकास की उचाईयों को सपर्ष कर लिया नदियों की दिशाय बदल दी अपने आराम वैस्वार्त के लिए आज का मानव जिस दिशा की ओर बढ़ता है वह अंतत है मानव सब्यता को एक ऐसे गहवर में धकेलने वाली है गहवर मतलब होता है गड़े की ओर मतलब एक खाई की ओर जहां उसका निशान तो रह जाएगा किन्तु नाम पूनत है मिट जाएगा परिणाम हमारे सम्मुक है नित नई खुलती जा रही फैक्ट्रियां जहर उगलती फैक्ट्रियां गगन चुम्भी उद्योग एक ओर हम सुविधाओं से संपन्द कर रही है तो दूसरी और प्रदूशन और पारिस्थित की तंत्र को पूरी तरह से असंतुलित करने में अपना महतलपूर्ण भूमी का अदा कर रही है अब देखिए इसके बाद आप एक कोटेशन डालते हैं तो आपका ऐसे और एक्ट्रेक्ट निरंतर भढ़ रहा पृत्वी पर हाहा कार कभी पेड कभी पक्षी तो कभी गायब होते नलपतवार अगर ना रोका गया इस द्रश्य को तो बहाली करना असंभव होगा जीवनसार तो बहाली करना असंभव होगा जीवनसार विक्सित देश और द्योगिक अवसिष्ट के द्वारा परियावरण को अत्यादिक हानी पहुचा रहे हैं वे विकास्षिल देशों को ने तो उच्छ प्रद्योगी की देने को राजी है जिससे परियावरण जो परिदूशित हो रहा है वो कम हो और नहीं परिस्थितिक तंत्र को संतुलित होने में अपना योगदान दे रहे हैं आज विशु का हाल कुछ इस प्रकार है मतलब जो विशु का हाल है वो मैंने कोटेशन के माध्यम से प्रस्तुत करने को जाहिर किया है क्योंकि आप जिस तरीके से ऐसे में अपनी बात लिखते हैं वही सबसे महत्रपोन होता है अब देखे मैंने इस्थिती इन चार पंक्तियों में जाहिर की है यहां दुआ वहां दुआ आसमा दुआ जमीन दुआ दुए के इस गुबार में यह जीवन भी किसी दिन बन जाए ना दुआ यह जीवन भी किसी दिन बन जाए ना दुआ क्यूंकि परियावरेन के बिना हम एक सफल सुरक्षित जीवन नहीं जी सकते हैं पारिस्थिती की तंत्र एक गाड़ी की तरह काम करता है यह संतुलित है तो जीवन सुचारू रूप से चलता है लेकिन जिस प्रकार गाड़ी का एक भी पहिया खराब हो जाने से हम गाड़ी को निरंतर नहीं चला सकते उसी प्रकार अगर पारिस्थिती की तंत्र यूँ ही असंतुलित होता रहा तो जीवन भी एक दिन विलुप्त हो जाएगा हमारी गैर जिम्मिदारी के कारण लाखो पक्षी, प्रजातिया, पेड़, पोधे विलुप्त हो चुके हैं जो की इस तंत्र की चेन तोड़ते जा रहे हैं वस्तुत है आज आवशक्ता है देखिए आपका कंक्लूजन पार्ट है जिसे आप निशकर्ष कहते हैं आवशक्ता है कि हम यह सोचे कि पारस्थिति की तंत्र की बहाली किस प्रकार हो किस प्रकार प्रियावरण को पुनर स्तापित किया जाए क्योंकि संतुलित वैशुद्ध प्रियावरण के बिना मानव का जीवन कष्ट में हो जाएगा हमारा अस्तित्व एवं जीवन की गुणुवत्ता एक स्वस्त प्रकर्टी प्रियावरण पर ही निर्भर करती है विकास हमारे लिए आवशक है और इसके लिए प्रकर्टी संसाधन का दोहन भी होता है किन्तु ऐसा करते समय इस बात का इस्मरण रखना चाहिए कि इससे परियावरण या पारिस्थिति की तंत्र को किस प्रकार का नुकसान नहों इसके लिए आवशक है कि हर व्यक्ति जागरित हो क्योंकि अगर मैं बदलूँगी तो मेरा परिवार बदलेगा मेरा परिवार बदलेगा तो मेरा समाज बदलेगा और फिर वह दिन दूर नहीं जब पूरा विश्व पुने परियावरण के साथ अपना संबंद पुनर इस्थापित कर पारिस्थिति की तंत्र की बहाली को सफल बनाएगा और अधिक से अधिक पेड लगा पूरी पृत्वी को हरियाली तीज की तरह महका देगा अब जो आप अपने ऐसे का एंडिंग करेंगे वो एक कोटेशन से कर सकते हैं कोटेशन है पारिस्थिकी की बहाली बढ़ाएं प्रियावरंड से मितलता का हात बढ़ाएं जीवन को स्वच्च सुन्दर बनाएं जीवन को स्वच्च सुन्दर बनाएं तो दोस्तों ये आपका ऐसे था अगर आपको ऐसे पसंद आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक करें, जादा से जादा अपने दोस्तों को शेयर करें, मुझे सिर्फ आपका इतना ही सपोर्ट चाहिए, साथ ही आपको इसकी PDF चाहिए, तो आप मुझे WhatsApp पे मैसिज कर सकते हैं, जिसके जो प्राइज सक्षित रहें, अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए, थेंक्यू सो मच,